हेलो फ्रेंड्स, आज हम जिस मूवी को एक्सप्लेन करने वाले हैं उसका नाम है convict. मूवी स्टार्ट होती है और एक सोल्जर दिखाया जाता है जिसका नाम रे फ्रांसिस है, जो अपनी गर्लफ्रेंड केली से शादी करने के लिए अपनी फ़ौज की नौकरी छोड़कर अपने शहर वापस जा रहा था। वहीं दूसरी तरफ हम केली को एक पार्क में बैठा देखते हैं। तभी अचानक पीछे से आकर रे केली को सरप्राइज दे देता है। रे केली को रिंग निकालकर मैरिज के लिए प्रपोज करता है। केली शादी करने के लिए हाँ कर देती है, जिसके बाद वो दोनों वहाँ से जाने लगते हैं। तभी केली को याद आता है कि जो बुक वो पार्क में पढ़ रही थी वो तो पार्क में ही रह गई। रे वो बुक लेने जाता है और केली कार के पास रे का इंतजार करती है। तभी एक फरारी कार में दो लड़के आते हैं, उनमें से एक का नाम टिम होता है। वो केली पर गंदे गंदे कमेंट्स पास करता है। केली उसे इग्नोर कर देती है। तभी रे भी वहां आता है और वो दोनों वहां से जाने लगते हैं। लेकिन टिम अपनी गाड़ी से उतरकर केली की विंडो पर आता है और अपनी पैंट्स उतारता है। अब इस बात से रे अपने गुस्से को कंट्रोल नहीं कर पाता और वो दोनों लड़कों को मारने लगता है। तभी टिम एक नाइफ निकालता है, लेकिन खुद को बचाने के चक्कर में रे टिम को धक्का दे देता है और वो चाकू टिम को लग जाता है, जिससे ऑन the spot उसकी डेथ हो जाती है। अब इस घटना के बाद रे और केली अपने लॉयर के पास जाते हैं, क्योंकि रे के ऊपर मर्डर के चार्जेस लग चुके थे। लॉयर रे से कहता है कि उसके पास दो ही ऑप्शंस है। पहला, रे ये गुनाह कबूल करके कोर्ट में अर्जी दे दे तो उसे दो तीन साल की सज़ा होगी। लॉयर रे से कहता है कि वो इस सज़ा को कम करवा के अठारह महीने की करवा देगा, और दूसरी ओर अगर रे ने अपना गुनाह कबूल नहीं किया तो उसे पाँच से आठ साल की सज़ा होगी। रे डिसाइड करता है कि वो अपना गुनाह कबूल करेगा और कोर्ट में अर्जी देगा। यहाँ से सीन शिफ्ट होता है। हम हार्वे थॉम्पसन को देखते हैं जो अपने बेटे टिम की मौत को बर्दाश्त नहीं कर पा रहा था। हार्वे बहुत पैसे वाला आदमी था, इसलिए वो अपने लोगों को रे के बारे में पता लगाने के लिए भेजता है और उनके जरिए उसे उस जेल के बारे में पता चलता है जहां रे को रखा जाना था। जेल का इंचार्ज जैक मॉरिसन है। हार्वे जैक से मिलने जाता है और उसे एक बड़ी रकम देता है और कहता है रे इस जेल से कभी बाहर नहीं निकलना चाहिए। दूसरी ओर नए कैदियों को जेल में सज़ा के लिए लाया जाता है, जिनमें से एक रे भी था। जहां पर रिको नाम का एक गार्ड होता है जो नए कैदियों को सिक्योरिटी चेक के नाम पे सारे कपड़े उतारने के लिए कहता है। रिको एक कैदी को ज़बरदस्ती उसका अंडरवेयर उतारने को कहता है, तो रे रिको की इस बात का विरोध करता है, जिससे रिको रे को उसके जेल के पहले ही दिन उसे टॉर्चर करने लगता है। इसकी थोड़ी देर बाद एक और गार्ड रे को जेल इंचार्ज जैक मॉरिसन के पास लेकर जाता है। जैक को रे से बातचीत करने पर पता चलता है कि रे ने बारह साल फौज में नौकरी की है। जैक अपने गार्ड से कहता है कि उन्हें रे के साथ अच्छा बर्ताव करना चाहिए। इसके बाद विलियम रे को उसके सेल में ले जाता है। नेक्स्ट डे जब रे ग्राउंड में जा रहा होता है, उसकी टक्कर एक कैदी से हो जाती है, जिसके बाद दोनों में लड़ाई शुरू हो जाती है कि तभी मोजेन नाम का दूसरा कैदी अपनी गैंग के साथ रे की मदद के लिए आता है। तभी विलियम वहां आ जाता है और सबको वहां से भगा देता है और रे को लाइब्रेरी में काम करने के लिए भेज देता है। लाइब्रेरी में एक कैदी डेविड रे को बुक रखने की जगह बताता है। जब रे लाइब्रेरी से अपने सेल की तरफ जा रहा होता है तभी उसी ग्रुप के कुछ मेंबर रे को फिर से तंग करने लगते हैं। रे उन्हें बिना कुछ बोले वहां से अपने सेल की ओर जाता है। जब रे अपने सेल में किताब पढ़ रहा था तभी रिको और फॉक्स वहां आते हैं और रे के रूम की तलाशी लेते हैं। रिको को रे की डायरी में केली की फ़ोटो मिलती है और वो रे को चिढ़ाने के लिए उसकी फ़ोटो को उसके सामने ही चाटने लगता है। ये देखकर रे को बहुत गुस्सा आता है और वो उसे मारने के लिए जैसे ही आगे बढ़ता है तभी दो गार्ड्स उसे पकड़ लेते हैं। रिको रे को और गुस्सा दिलाने के लिए उसकी गर्लफ्रेंड की फ़ोटो को फाड़ देता है।
उसके बाद रिको रे को उसके कपड़े उतारने को कहता है और उसके बाद वो उसे मारने लगते हैं, लेकिन तभी एक गार्ड उन्हें रोक देता है। और अगले दिन जब रे नहा रहा होता है तभी एक बड़ी हाइट का आदमी वहाँ आता है, उसका नाम हैमर होता है। हैमर रे को झुकने के लिए कहता है ताकि वो उसके मज़े ले सके। रे गुस्से में उसे एक मुक्का मार देता है जिससे वो दूर जाकर गिरता है। तभी रिको वहाँ आता है और उसे बहुत मारता है और मारने के बाद उसे जैक के पास लेकर जाता है। रे जैक को बताता है कि वो खुद को उस गे आदमी से बचा रहा था। जैक उसे बताता है कि ये सब यहाँ नॉर्मल है, लेकिन रे जैक से बहस करने लगता है। यहाँ पर फिर रिको रे को मारने लगता है। लंच के टाइम रे अपने दूसरे कैदियों जेड और डेविड के साथ मिलकर लंच करता है। लंच के बाद रे डेविड के साथ लाइब्रेरी जाता है। डेविड रे को बताता है कि वो इस जेल से कभी बाहर नहीं निकल पाएगा क्योंकि पंद्रह साल पहले उसने अपने भाई के साथ मिलकर पैसों से भरा एक ट्रक लूटा था, जिसमें दो सिक्योरिटी गार्ड के साथ एक पुलिस वाले की मौत हो गई थी। उसी चोरी में उसके भाई की भी डेथ हो गई थी। डेविड रे को बताता है कि उस चोरी में जितना भी पैसा था वो अभी तक भी किसी ने बरामद नहीं किया। डेविड रे को बताता है कि सिर्फ डेविड जानता है कि वो पैसा कहाँ छुपाया है। तभी वहाँ अचानक रिको आता है और रे को बताता है कि उससे मिलने उसकी गर्लफ्रेंड आई है। केली को देखकर रे बहुत खुश हो जाता है, लेकिन उनकी बातचीत बहुत कम समय के लिए ही हो पाती है क्योंकि रिको रे को बीच में ही रोककर वहाँ से ले जाता है। इसके बाद रे मोजिन की गैंग के साथ कार्ड्स खेलने लगता है। वहीं जेड जब एक्सरसाइज कर रहा होता है तो हैमर वहां आकर उसे मारपीट करने लगता है। तभी रे वहां आकर हैमर को पीटने लगता है। इसी बीच विलियम वहां आकर उन्हें रोकता है। ऐसे ही एक दिन जब रे बाथरूम साफ कर रहा होता है तो उसी समय वो आदमी वहां आ जाता है जिससे शुरुआत में रे की लड़ाई हुई थी। वो रे से बदला लेने की कोशिश करता है, लेकिन रे उसे बुरी तरह से फाइट में हरा देता है। अब यहाँ रिको के साथ जैक भी आ जाता है और जैक एक बैट लेकर रे के पीछे घुसा देता है। अगले दिन तीनों गार्ड और रिको इकट्ठे होते हैं। इन तीनों गार्ड को रिको ने घूस दी थी ताकि वो रे को परेशान करे, लेकिन विक्टर यहाँ बैकआउट कर जाता है और कहता है कि अब वो उन सबका साथ नहीं देगा। इसके बाद फॉक्स और रिको जैक के पास जाते हैं और उसे बताते हैं कि विक्टर ने उनका साथ देने से मना कर दिया है, जिस पर जैक उनको बोलता है कि विक्टर को ठिकाने लगा दो। इसके बाद फॉक्स और रिको एक कैदी के सेल में जाते हैं और उसका सामान चेक करने पर उन्हें तेज़दार चाकू मिलता है और वो उसे नीचे झुककर माफ़ी मांगने को कहते हैं। अगले दिन जब वो कैदी टॉयलेट साफ कर रहा होता है तो वहाँ विक्टर की डेड बॉडी देखता है। तभी फॉक्स और रिको वहाँ आ जाते हैं और इस मर्डर का इल्ज़ाम उस कैदी पर लगा देते हैं। उसे साफ समझ आ जाता है कि ये मर्डर एक सोची समझी साजिश है। वहीं दूसरी तरफ रे डेविड से मोजिन के बारे में पूछता है, जिस पर डेविड उसे बताता है कि मोजिन एक बड़ा खिलाड़ी है। मोजिन जेल के अंदर से ही ड्रग्स का धंधा चलाता है। तभी मोजिन की गैंग उन्हें नोटिस करती है और रे के पास आती है और कहती है वो जेल के अंदर किस गैंग को चुनता है इसका ध्यान रखे, क्योंकि इस जेल में एक और गैंग था जो रे का दुश्मन बन गया था। अगली सुबह जब रे और डेविड नहा रहे होते हैं तब मोजिन गैंग वहां पहुंचकर उस आदमी को चाकू से मार देते हैं जिसने टॉयलेट में रे को परेशान किया था और इस मर्डर का इल्जाम रे पर लगा देते हैं। लेकिन रे तुरंत दूसरी गैंग के पास जाता है और उन्हें बता देता है कि ये मर्डर मोजिन गैंग ने किया है। वहीं हैमर जेड को एक कमरे में ले जाकर उसका यौन शोषण करता है। कुछ दिन बाद रे की गर्लफ्रेंड उससे मिलने फिर से जेल आती है, लेकिन फॉक्स और रिको उससे बदतमीजी करने लगते हैं और सिक्योरिटी चेक के नाम पर उससे कपड़े उतारने को कहते हैं। इसके बाद रिको रे को बताता है कि उन्होंने उसकी गर्लफ्रेंड को नेकट किया था। रे को बहुत गुस्सा आता है, लेकिन वो कुछ नहीं कर सकता था। वहीं हैमर एक बार फिर जेड का यौन शोषण करता है, लेकिन इस बार जेड अपनी सारी ताकत लगाकर हैमर को मार डालता है। इस बीच रे को मोजिन के सेल में बुलाया जाता है। मोजिन रे पर बहुत गुस्सा होता है क्योंकि रे ने उसकी गैंग को ज्वाइन करने से मना कर दिया था। इसके बाद जब रे डेविड के साथ बैठा होता है तो रिको और फॉक्स वहां आते हैं और उसे वहां से एक वर्कशॉप ले जाते हैं। वहां मोजिन पहले से होता है। मोजिन रे और केली को मारने की धमकी देता है। ये सुनकर रे सबको वहां मारने पीटने लगता है। उसकी इस हरकत से उसे एक सुनसान सेल में डाल दिया जाता है। विलियम को जब इस बात का पता चलता है तो वह जैक के पास जाता है और उसे पूछता है कि उसने रे को वर्कशॉप में क्यों भेजा, जिस पर जैक बोलता है कि वो वहाँ का इंचार्ज है, उसकी जो मर्जी होगी वो वो करेगा। दूसरी तरफ रे के साथ उस सेल में जानवरों जैसा बर्ताव हो रहा था। काफी महीने उस सेल में बिताने के बाद विलियम रे को उस सेल से छुड़ा लेता है, क्योंकि वो भी रे की तरह एक सच्चा सैनिक था। वो रे से पूछता है कि आखिर ये सब लोग उसके साथ गलत बर्ताव क्यों कर रहे हैं, लेकिन रे उसे कुछ नहीं कहता क्योंकि वो वहां पर किसी पे भरोसा नहीं करता था। रे अब थोड़ा ठीक होने लगा था, लेकिन मोजेन अभी भी उससे बदला लेना चाहता था, इसलिए वो जेड को रे को चाकू मारने को कहते हैं। लेकिन रे ने हमेशा जेड का बुरे समय में साथ दिया था, इसलिए वो उसे नहीं मारता, लेकिन जेड के धोखा देने पर मोजेन उसे जान से मार डालता है। जेड की मौत का जब रे को पता चलता है, वो मोजेन गैंग के पास आता है और उनसे लड़ने के लिए चैलेंज करता है। जैक विंडो से ये सब देख रहा था। जैक फॉक्स और रिको को उन्हें रोकने के बजाय लड़ने देने के लिए कहता है। रे एक सोल्जर था, इसीलिए वो आसानी से मोजेन पर हावी हो जाता है। वो मोजेन को जकड़ कर मारने ही वाला होता है कि उसकी नज़र डेविड पर पड़ती है, जो उसे मोजेन को मारने से मना करता है। रे मोजेन को छोड़ देता है, लेकिन तभी एक चाकू मोजेन के पास गिरता है। वो उसे रे को मारने ही वाला होता है कि तभी दूसरी गैंग का लीडर मोजेन को मार डालता है। इसके बाद रे को जैक के रूम में बुलाया जाता है और उसे बताया जाता है कि उसकी सजा बढ़ा दी गई है। रे को बहुत गुस्सा आता है, वह जैक को गालियां देता है। तभी जैक उसे बताता है कि रे को जेल में टॉर्चर करने के लिए हार्वे थॉम्सन ने उसे बहुत सारे पैसे दिए थे। ये सब रे एक फ़ोन पर रिकॉर्ड कर रहा था और ये सब विलियम भी सुन लेता है। वो अपनी टीम के साथ जैक के रूम में आता है और जैक, रिको और फॉक्स को अरेस्ट कर लेता है। ये सब खत्म होने के बाद रे डेविड से हॉस्पिटल में मिलने जाता है। डेविड रे को पंद्रह साल पहले चुराए पैसों का लोकेशन बताकर उसे कहता है कि वो एक खुशहाल जिंदगी की शुरुआत करे। डेविड रे को बताता है कि वो अपनी बेटी को भी बहुत मिस करता है। वो रे से कहता है कि उन रुपयों में से कुछ रुपए वो उसकी बेटी को भी दे दे। अब फाइनली रे जेल से आज़ाद हो जाता है। कैली भी वहां आती है और वो दोनों बहुत खुश होते हैं। कुछ दिन बाद रे डेविड की बेटी को रुपए से भरा एक बैग देता है और कहता है कि उसे उसके फादर से जेल में मिलना चाहिए क्योंकि वो उसे बहुत मिस करता है। और दूसरी तरफ हम जेल में देखते हैं विलियम जेल में आए नए कैदियों से जेल के कपड़े पहनने को कहता है। उन कैदियों में से एक टिम का बाप हार्वे भी था, जो जैक को घूस देने और सब प्लानिंग करने का जिम्मेदार था।
और यहाँ मूवी का दी एंड हो जाता है। Thanks for watching.